तो दोस्तों ये बात बताइए कि गांव पे रहना किस किस को पसंद है? भाई मुझको तो जब भी मौका मिलता है ना, मैं अपने गांव चली जाती हूँ और वहाँ पे ना मैं बहुत इंजॉय करती हूँ, बहुत सुकून मिलता है। और आप लोगों में से जो लोग गांव में रहते हैं उनको तो पता ही होगा कि गांव का जीवन कितना ज़्यादा सादा, बहुत ही बढ़िया सुकून भरा जीवन होता है। तो यहाँ पे मेरे आंगन में ये देखिए आम का पेड़ है जिसमें ढेर सारे आम लगे हुए हैं और मेरा तो आम देखकर ही जी ललच गया है और मैंने ढेर सारे आम तोड़े भी हैं। इसकी रेसिपी भी मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया हुआ है, ज़रूर रेसिपी देखिएगा फ्रेंड्स। और वीडियो अच्छी लगे ना आपको तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और मेरा सपोर्ट करना बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा फ्रेंड्स। तो आज मैं इसी आम से बहुत ही मज़ेदार रेसिपी आपके साथ शेयर करने वाली हूँ, जो कि स्वाद न एकदम देसी तरीके से होगा और बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार रेसिपी है। तो सबसे पहले हम एक एक करके आम को तोड़ लेते हैं और कुछ छोटे आम थे तो उसे मैंने छोड़ दिया है और साथ में मेरा बेटा भी तोड़ रहा है। इसकी हाइट बहुत ही ज़्यादा बड़ी नहीं है, मतलब चार साल का भी लड़का तोड़ सकता है। तो आप समझ सकते हैं कि कितना नीचे तक आम एकदम लगा हुआ है। मैंने इस आम को एकदम ताज़े ताज़े आम को नमक मिर्ची के साथ भी खाया, ढेर सारे आम तोड़ कर भी लेकर आई और बहुत ही गांव में इंजॉय किया। तो चलिए देर किस बात की फ्रेंड्स, इस ताज़े फ्रेश आम से हम आम की रेसिपी को बना लेते हैं। तो यहाँ पे लगभग दो किलो से भी ज़्यादा ये आम है और एकदम बड़े-बड़े साइज़ के हैं, लेकिन इसकी जो गुठली है ना अंदर की, बिल्कुल भी हार्ड नहीं हुई है। आंगन में लगे आम के पेड़ से मैंने इसे तोड़ा है। तो चलिए इसे फटाफट से बना लेते हैं। तो इसके लिए ना मैंने सबसे पहले आम को अच्छी तरीके से धो लिया है, कॉटन के कपड़े से पोंछ लिया है, बिल्कुल भी नमी नहीं होनी चाहिए। और थोड़े बहुत आम के ऊपर जो दाग लग रहा है ना, उसे हम इस तरीके से हटा देंगे। और आप देख सकते हैं कितनी आसानी से ये जो आम है ना कट जा रहा है। अगर इसकी जगह पे गुठली वाले आम होंगे ना तो आप आम कटर आता है उससे आप आसानी से कट कर सकते हैं। वैसे आम ना बिना आम कटर के कैसे कट करना है गुठली वाला, उसे कैसे कट करना है उसका वीडियो लिंक मैं आपको दे दूंगी, आप देख सकते हैं। तो आप देख सकते हैं आम के सारे साइड वाले पार्ट को हमें कट कर लेना है और इसे इस तरीके से पहले बीच से हमें कट करके देख लेना है। तो सारे आम में ना बिल्कुल भी गुठलियाँ सख्त नहीं हुई हैं। आप देख सकते हैं कितने सॉफ्ट इसकी जो बीज है ना आम के, बिल्कुल भी हार्ड नहीं हुए हैं, सॉफ्ट हैं। तो इसी तरीके से हम सारे आम को बीच से कट कर लेंगे और चेक भी कर लेंगे। तो इधर आप देख सकते हैं सारे आम को मैंने कट कर लिया है। अब बारी आती है, इसे आप ना चार भाग में कट कर सकते हैं या फिर बड़े-बड़े पीसेस में कट कर सकते हैं, लेकिन मैं एकदम अलग तरीके की बहुत ही ज़्यादा स्पेशल रेसिपी शेयर करने वाली हूँ।
जिसे खाकर आपको एकदम desiswad मिलेगा, एकदम ना गांव की ही याद आ जाएगी। तो ये देख रहे हैं ना आप, बीच से मैं आम को कट कर रही हूँ, एकदम बड़ी-बड़ी आम की फाकी मैंने कट कर लिया है। तो इसी तरीके से मैं ना इसका भरवा आम का अचार बनाने वाली हूँ। तो आप वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। बनाने का तरीका एकदम आसान है, लेकिन बहुत ही ज़्यादा टेस्टी ये आम का अचार बनकर तैयार होगा। तो यहाँ पे मैंने एक छोटा चम्मच नमक और आधे छोटा चम्मच हल्दी पाउडर डाल दिया है। अब अच्छी तरीके से इसे टॉस कर लेना है। ऐसे टॉस करेंगे ना तो बढ़िया से ये आम की जो फाकी है ना, इसके ऊपर ये हल्दी नमक लग जाएगा। इसे हमें पूरी रात के लिए छोड़ देना है ताकि ना आम से जो भी पानी है उसका निकल जाए। तो आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से सारे आम के ऊपर हल्दी और नमक लग चुका है, आप देख सकते हैं। तो इसे अब हम ढक देंगे। तो ढकने के लिए कोई सा भी आप जाली वाला बर्तन ले लें और इसे ढक दें पूरी रात के लिए। बीच-बीच में अगर आपको मन करे ना तो एक दो बार आप फिर से इसे मिक्स कर सकते हैं ऐसे टॉस करते हुए। तो इसको फ़िलहाल हम रखते हैं साइड में और चलिए इसके लिए हम फटाफट से मसाले बनाकर तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पे लगभग एक छोटा चम्मच ज़ीरा लिया है मैंने, आधा छोटा चम्मच मेथी दाना, एक बड़ा चम्मच धनिया साबुत लेना है। इसके साथ ही पाँच से छः सूखी लाल मिर्च, तीखा आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। काली मिर्च साबुत लेना है आधा चम्मच और एक बड़ा चम्मच हम लेंगे सौंफ। सौंफ बहुत ही ज़्यादा बढ़िया फ्लेवर लेकर आता है अचार के मसाले में। अजवाइन मंगरेल यानी कि कलौंजी, ये एक छोटा चम्मच पूरा दोनों मिलाकर लेना है। यहाँ पे डाल रही हूँ मैं एक बड़ा चम्मच सरसों काला वाला, आप इसकी जगह पीला वाला सरसों भी ले सकते हैं। धीमी आंच पे अच्छी तरीके से हमें मसाले को भून लेना है। जब तक मसाले अच्छे से चिटकने न लगे, बढ़िया सी खुशबू ना आने लगे, तब तक इसे हमें भूनना है धीमी आंच पे। मसाले को हमें भूनना बहुत ज़रूरी है क्योंकि हमें अचार को लंबे समय के लिए स्टोर करना होता है ना, तो थोड़ी सी भी नमी नहीं होनी चाहिए मसाले में। अच्छी तरीके से जब मसाला ठंडा हो जाए तब इसे ग्राइंडिंग जार में हम डालेंगे और फटाफट से दरदरा मसाला पीसकर तैयार कर लेंगे। फ्रेंड्स, एक छोटी सी रिक्वेस्ट है मेरी आपसे, अगर आपको आज की वीडियो मेरी पसंद आती है, रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा फैमिली और फ्रेंड्स में। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, अच्छी तरीके से ये मसाला पिस गया है। इसका टेक्सचर कुछ इस तरीके का होना चाहिए, एकदम दरदरा सा मसाला पीस लेना है। तो मसाले को रखते हैं साइड में। पूरे रात भर के लिए मैंने आम को ढककर रख दिया था और आप देख सकते हैं अभी आम से कितना सारा पानी निकला है। तो आम के जो भी पीसेस है ना, अब इसे हमें एक थाली के ऊपर फैला देना है। आप धूप में कॉटन के कपड़े के ऊपर भी इस तरीके से फैला सकते हैं। अगर तेज धूप में इसे आप रखते हैं ना तो पूरे एक दिन में अच्छी तरीके से आम सूख जाएगा। बीच-बीच में आम को दोनों साइड से हमें उलटते पलटते रहना है ताकि चारों तरफ से आम अच्छी तरीके से सूख जाए। अगर धूप अवेलेबल नहीं है तो आप पंखे की हवा के नीचे भी एक पूरे दिन के लिए आप रख सकते हैं इसे। तो फिलहाल आम के पीसेस को मैंने थाली के ऊपर फैला दिया है। चलिए इसे हम धूप में रख देते हैं और आम का जो पानी है ना एक अलग बाउल में निकाल कर रख देंगे इसे फ्रिज में, क्योंकि एक या दो दिन के बाद हम इस अचार को बनाएंगे। तो इधर आप देख सकते हैं पूरे एक दिन के बाद अचार अच्छी तरीके से देखिए दोनों साइड से बढ़िया से सूख गया है। बहुत ज़्यादा इसे सुखाना भी नहीं है, बस अचार में से नमी निकल जाए उतना ही सुखाना है। तो चलिए हम मसाले को तैयार कर लेते हैं। तो जो हमने मसाला पीसा था ना वो सारा मसाला एक बड़े से प्लेट में डाल देते हैं। और यहाँ पे लिया है मैंने राई दाल, पीली वाली राई दाल है। ये आपको किसी भी किराने की शॉप पे मिल जाएगा या फिर ऑनलाइन भी आप इसे मंगा सकते हैं। अगर ये नहीं है ना तो आप स्किप कर सकते हैं, क्योंकि ऑलरेडी हमने काला सरसों इसमें पीस रखा है। इसके साथ ही कुछ सूखे मसाले हैं जैसे कि काला नमक, सादा नमक, कश्मीरी लाल मिर्च, तीखी लाल मिर्च और हल्दी का पाउडर। ये सारे मसाले ना एक बड़े चम्मच जितना लिया है। नमक डालेंगे स्वाद के अनुसार, अचार में नमक की मात्रा थोड़ी सी ज़्यादा ही पड़ती है। इसके साथ ही मैंने यहाँ पे डाला है पंच फोरन यानी कि फाइव स्पाइसेस और हींग। अचार में आप हींग ज़रूर डालें, डाइजेशन के लिए सही होता है। इसके साथ ही जो आम में से पानी निकला था ना उसे हमें बिल्कुल भी फेंकना नहीं है। यूज़ करने से कम से कम एक घंटे पहले हमें फ्रिज से इसे निकाल लेना है ताकि ये नॉर्मल टेम्परेचर पे आ जाए। इसे भी हम मिला लेंगे इसके साथ ही। इसके साथ ही हम इसमें डालेंगे वाइट विनेगर यानी कि सफ़ेद सिरका। तो दो छोटे चम्मच जितना हम इसमें डाल देंगे सिरका ताकि अचार हमारा कभी भी ख़राब ना हो। तो अब हमें इसमें डालना है सरसों का तेल। तो लगभग दो बड़े चम्मच जितना अभी मैं इसमें सरसों का तेल डाल रही हूँ और अच्छी तरीके से इसे हमें मिक्स कर लेना है। यहाँ पे एक बात आपको ध्यान देना है, हाथों की हेल्प से ही इसे मिक्स करना है। अगर आप चम्मच वगैरह से इसे मिक्स करते हैं ना तो अच्छी तरीके से ये मसाला नहीं मिक्स हो पाएगा। तो इस बात का आपको ध्यान देना है, हाथों से ही बढ़िया से इसे मसलते हुए मिक्स कर लेना है। तो यहाँ पे आप अपने हिसाब से अचार में कितना तीखा पसंद करते हैं उस हिसाब से तीखे की मात्रा कर सकते हैं। मैंने एक बड़े चम्मच जितना देगी मिर्च डाला था और साथ ही एक बड़े चम्मच जितना डाल दिया था कश्मीरी लाल मिर्च। वो तीखा नहीं होता लेकिन कलर बढ़िया आता है। अच्छी तरीके से मैंने मसालों को मिक्स कर लिया है। ये बढ़िया से बाइंड होने लगा ना, इसका मतलब है हमारा मसाला बढ़िया से मिक्स हो गया है। तो इधर हमारा अचार का मसाला भी तैयार हो गया है और जो हमने आम की फाकी को सुखाया था ना वो भी तैयार है। तो चलते हैं हम एक ये आम के जो पीसेस है ना हमने सुखा कर रखा था उसे उठाते हैं और ये मसाला ना इसके ऊपर ये देखिए इस तरीके से हमें भर देना है। जैसे हम भरवा मिर्च का अचार बनाते हैं ना या फिर भरवा करेला, उस पर मसाले को भरते हैं, उसी तरीके से हमें आम के ऊपर भी मसाले को भरना है। एकदम देसी तरीका है ये फ्रेंड्स आम का अचार बनाने का, जो कि खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। ये आम का भरवा अचार है। इस तरीके से आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही ज़्यादा ये अचार आपको पसंद आएगा। तो दूसरा भी पीस मैं आपको बनाकर दिखा देती हूँ। ये देखिए कितनी आसानी से इसके ऊपर ये कोट हो जा रहा है बढ़िया से इसको दबा दबा कर भर लेना है मसाले को। फ्रेंड्स, ये जो देसी आम के अचार की रेसिपी मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ ना, बहुत ही यूनिक तरीके का है और एकदम desiswad मिलेगा। तो ज़रूर इस रेसिपी को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपनी फैमिली और फ्रेंड्स में और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा। तो सारे हम आम के पीसेस के ऊपर मसाले को इस तरीके से भर लेते हैं। और ये देखिए इतना मसाला बच गया है ना, तो इसे एक कटोरी में निकाल कर अभी फ़िलहाल में साइड में रख देते हैं। और सारे मसाले को अच्छी तरीके से आम के ऊपर मैंने भर दिया है और आप देख सकते हैं लुक वाइज ये कितना ज़्यादा बढ़िया लग रहा है। तो अब हमें इसे धूप में रखना है। इसे हमें पूरे एक से दो दिन धूप में अच्छी तरीके से सुखाना है। इसे हम किसी भी जाली वाले बर्तन से ढक के रखेंगे ताकि ये अच्छे से सूखता रहे और धूल वगैरह भी ना जाए। अगर आपके यहाँ धूप अवेलेबल नहीं है तो आप पंखे की हवा के नीचे भी रख सकते हैं। गर्मी बहुत ज़्यादा पड़ रही है ना, तो अच्छी तरीके से सूख जाएगा ये एक से दो दिन में। तो आप देख सकते हैं मैंने इसे धूप में रख दिया है और लुक वाइज ये जो आम का भरवा अचार है देखने में कितना ज़्यादा बढ़िया लग रहा है। आप सोच सकते होंगे कि ये सूखने के बाद और बनने के बाद कितना ज़्यादा टेस्टी लगेगा। इसे आप साल दो साल के लिए स्टोर करके रख सकते हैं, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। एकदम देसी तरीके से बना हुआ ये अचार है। तो दो दिन इसमें धूप लगने के बाद मैं आपको इसका रिजल्ट दिखा रही हूँ। ये देखिए अच्छी तरीके से मसाला जो है ना सूख गया है। आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा बढ़िया लग रहा है। तो इसे अभी हम साइड में रखते हैं और यहाँ पे एक बाउल में मैंने सरसों का तेल ले लिया है। तो लगभग आधा किलो जितना ये सरसों का तेल है, इस तरीके से कोई सा भी गहरा बर्तन लेंगे और इस अचार को रखने के लिए ना आप कांच का ही जार लें। जार जो है ना अच्छी तरीके से साफ़ और सूखा होना चाहिए, बिल्कुल भी नमी नहीं होनी चाहिए। अगर आप तुरंत के लिए रख रहे हैं तो आप प्लास्टिक के भी कंटेनर में रख सकते हैं, लेकिन अच्छी तरीके से साफ़ और सूखा होना चाहिए। इस तरीके से तेल में हम अचार को डिप करेंगे और आम की जो फाकी है ना मसाले से लिपटी हुई, अच्छी तरीके से जब तेल पी लेंगी ना तो इस तरीके से हम एक एक करके पीसेस को जार में भर लेंगे। और आप देख सकते हैं जार में डालने से भी पीसेस पे जो मसाले चिपके हैं ना बिल्कुल भी अलग नहीं हो रहे हैं। यही तो इस रेसिपी की खास बात है। ये जो अचार है ना इसकी खास बात यही है। बहुत ही ज़्यादा यूनिक तरीका है फ्रेंड्स इस अचार को बनाने का। और सालों साल इसी तरीके से ये अचार के ऊपर मसाला लिपटा रहेगा और कुछ बातों का आप खास ध्यान देंगे तो ये अचार कभी भी ख़राब नहीं होगा। तो वो जार भर चुका था तो दूसरे जार में हम इस तरीके से शिफ्ट कर लेते हैं। आप देख सकते हैं मसाले बिल्कुल भी अलग नहीं हो रहे हैं। यही खास बात है इस अचार का। तो उम्मीद करती हूँ फ्रेंड्स आपको ये अचार की रेसिपी बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी। अगर थोड़ी सी भी पसंद आए ना तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा फैमिली और फ्रेंड्स में। अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो ज़रूर कर लीजिएगा। इसी तरीके की बहुत ही मज़ेदार रेसिपी आप लोगों के साथ मैं शेयर करती हूँ। आम के अचार की और भी रेसिपी मैंने शेयर किया हुआ है, रेसिपी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। और कहाँ से आप ये रेसिपी देख रहे हैं ये जानकर फ्रेंड्स मुझे बहुत ज़्यादा खुशी होगी, तो ज़रूर मुझे कमेंट करके बताइएगा। और ये जो अचार का मसाला बच गया था ना, तो ये देखिए, ये जो तेल बचा है उसी में हम मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पे आप ना नमक भी इसमें और ऐड कर सकते हैं। तो जो भी चीज़ें मिक्स करनी है ना, आप इस टाइम पे मिक्स करके और इस अचार में भर दें। अचार को लंबे समय के लिए स्टोर करना है तो इस तरीके से एकदम ना जार को भर दें तेल से। ऐसा करने से बिल्कुल भी अचार आपका ख़राब नहीं होगा, कभी भी ख़राब नहीं होगा। और आप कुछ समय के लिए बनाना चाहते हैं तो आप कम तेल में भी इसे बना सकते हैं। तो मेरे पास तेल बच गया था तो मैं जार में भर दे रही हूँ फ़िलहाल में। और ये अचार ना एक हफ्ते अच्छी तरीके से धूप लगाने के बाद या फिर किसी भी गर्म जगह पर रखने के बाद तैयार हो जाएगा खाने लायक। क्योंकि तेल डालने के बाद ना आप इसे धूप में ज़रूर रख दें या फिर किसी भी गर्म जगह पे, ये ज़रूरी है। तो दो से तीन दिन में ये अचार खाने लायक हो जाएगा। जार को अच्छी तरीके से हमें पोंछ लेना है। जार जितना ही साफ़ सुथरा रहेगा अचार आपका कभी भी ख़राब नहीं होगा। और सरसों तेल की बात की जाए ना तो सरसों के तेल को मैंने कच्चा ही यूज़ किया है। आप चाहें तो धुआँ आने तक गर्म कर लें, ठंडा करने के बाद यूज़ करें। वैसे कोई भी दिक्कत की बात नहीं है, कच्चा तेल भी आप यूज़ कर सकते हैं क्योंकि धूप में हमें रखना है, ऑलरेडी हमारा तेल जो है ना पक जाएगा। तो लुक वाइज आप देख सकते हैं भरवा आम का अचार हमारा बनकर एकदम तैयार है। एक से दो दिन में ये एकदम खाने लायक हो जाएगा। पूरे साल भर के लिए आप स्टोर कर लें। और कितना आसानी हो जाता है ना, जब भी कोई सब्जी वगैरह बोरिंग लगने लगता है ना तो आम का अचार मिल जाए तो स्वाद ही बढ़ जाता है खाने का। आप इन आम के अचार को ट्रैवल में भी ले जाएं तो पूरी पराठे के साथ भी अच्छा लगता है खाने में, बच्चों को टिफ़िन में भी दे सकते हैं। तो यहाँ पे अगर धूप में रख रहे हैं ना तो इस तरीके से कॉटन का कपड़ा आप ज़रूर लगा दें जार के ऊपर। ऐसा करने से धूप से जो नमी बनती है ना वो अचार के अंदर नहीं जाएगी और अचार आपका कभी भी ख़राब नहीं होगा। अगर ऐसे डायरेक्ट धूप में आप रखते हैं तो धूप से नमी अचार के अंदर जा सकती है और अचार आपका जल्दी ही ख़राब हो जाएगा। तो इन सब बातों का आप ध्यान देंगे तो अचार कभी भी ख़राब नहीं होगा। इस तरीके से ढक्कन लगा दें अगर आप कहीं जा रहे हैं तो, और धूप में रख दें, कभी भी अचार ख़राब नहीं होगा। तो उम्मीद करती हूँ आपको ये अचार की रेसिपी पसंद आई होगी। मैं इस अचार का आपको फाइनल रिजल्ट दिखाती, लेकिन वीडियो बहुत बड़ी हो जाएगी। खैर, तो फिर मिलते हैं ऐसी यूनिक, मज़ेदार और हेल्दी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.